Hello friends, welcome back on Apex classes digital platform. मैं Sheetal शर्मा, आपकी सोशल स्टडीज एजुकेटर। आज हम पढ़ेंगे क्लास टेंथ का फोर्थ लेसन विश्व का इतिहास। आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से हमारे बोर्ड के द्वारा जो सिलेबस कम किया गया है उसके अकॉर्डिंग इस लेसन में केवल आपका एक ही टॉपिक रह गया है, औद्योगिक क्रांति। इस लेसन में जो भी यूरोप में राष्ट्रवाद के उदय, उसके कारण, जर्मनी का एकीकरण, इटली का एकीकरण, ये सारे टॉपिक आपके हटा दिए गए हैं नए सिलेबस के अकॉर्डिंग। 2021 में जो टेंथ बोर्ड की एग्जाम होंगे उनके लिए सिलेबस में ये पार्ट हटा दिए गए हैं। ओके, तो इस लेसन में सिर्फ आपका एक ही टॉपिक रह गया है, वो है औद्योगिक क्रांति। और इसमें भी ये लेसन जो है आपके केवल कितने मार्क्स का रख दिया है, टू मार्क्स का रख दिया है, ठीक है ना। एक ही टॉपिक है औद्योगिक क्रांति, और ये भी कितने मार्क्स के, ओनली टू मार्क्स। यानी इसमें आपको लघुत्तरात्मक क्वेश्चन आपके आएंगे नहीं, चार नंबर वाले तीन नंबर वाले जो आते हैं, लॉन्ग क्वेश्चन इसमें से बनता नहीं है। दो नंबर में क्या होगा, या तो एक एक नंबर के दो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, या फिर दो नंबर का एक क्वेश्चन वन प्लस वन करके भी पूछा जा सकता है, और डायरेक्ट टू मार्क्स का भी पूछा जा सकता है। यानी आपको इसमें सिर्फ छोटे छोटे क्वेश्चन आंसर ही याद करने, यानी सबसे ईजी चैप्टर हो गया, ठीक है ना। पहले आपको सारे एकीकरण में कौन सी संधि हुई, कौन सा युद्ध हुआ, कौन सा सार्डिनिया आया, पिडमांट आया, ठीक है ना, लांबी आया, किसके साथ में किसका एकीकरण हुआ, कंफ्यूजन रहता था, तो वो टॉपिक ही हटा दिया गया आप लोगों के लिए, बहुत बड़ी खुशखबरी है, ठीक है ना। तो आज हम पढ़ेंगे औद्योगिक क्रांति, जो कि नेक्स्ट है औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड से प्रारंभ क्यों हुई। सबसे पहले तो एक नंबर का आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम किस देश में प्रारंभ हुई, तो आपको ध्यान रखना है इंग्लैंड में प्रारंभ हुई। एक नंबर का क्वेश्चन तो ये इंपॉर्टेंट बनता है। अगला क्वेश्चन बनता है इंग्लैंड में ही क्यों प्रारंभ हुई। इंग्लैंड एक यूरोपीय देश है, ठीक है ना, तो इंग्लैंड में ही औद्योगिक क्रांति सबसे पहले प्रारंभ क्यों हुई, वो कारण बताना है आपको, ठीक है। तो इसमें मैं आपको पॉइंट बताती हूँ, एक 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 पॉइंट हम पढ़ेंगे। सबसे पहला पॉइंट दिया हुआ है इंग्लैंड का विस्तृत औपनिवेशिक साम्राज्य। अब इंग्लैंड तो देश है, ये यूरोपीय देश। औपनिवेशिक का मतलब क्या होता है, औपनिवेशिक साम्राज्य, ठीक है ना। औपनिवेशिक का मतलब होता है जिसके उपनिवेश होते हैं, जिसके उपनिवेश होते हैं। अब उपनिवेश का मतलब क्या है, एक शक्तिशाली राष्ट्र, एक शक्तिशाली देश जो कि राजनीतिक दृष्टि से शक्ति के बल पर ताकतवर है, आर्थिक दृष्टि से ताकतवर है, उसके द्वारा किसी अपने से निर्बल राष्ट्र पर अधिकार करके उसको अपना गुलाम बना लेना क्या कहलाएगा, उपनिवेश कहलाएगा। उपनिवेश का मतलब एक तरह का उसका गुलाम देश हो गया, ठीक है ना। जैसा कि आप लोगों को पता है, भारत जो है वो इंग्लैंड का यानी ब्रिटेन का लगभग 200 सालों तक उपनिवेश बना हुआ रहा, उसका गुलाम बना हुआ रहा, ठीक है ना।
तो औपनिवेशिक साम्राज्य का मतलब है कि इसके बहुत ज्यादा क्या थे, उपनिवेश थे। किसकी बात हो रही है? इंग्लैंड की। के यूरोपीय देशों में, जो सारे यूरोपीय देश हैं जिसमें फ्रांस है, जर्मनी है, इंग्लैंड, ब्रिटेन, ये जो हैं, इन सारे यूरोपीय देशों में से सर्वाधिक जो उपनिवेश थे वह कौन से देश के थे? इंग्लैंड के थे। अब इससे क्या फायदा होता है कि अगर कोई देश आपका गुलाम देश बना हुआ है तो वहां से किसी चीज के उत्पादन के लिए आपको कच्चा माल आसानी से मिल सकता है, कम कीमत पर मिल सकता है। क्यों? क्योंकि वो आपका गुलाम बना हुआ है, तो आप जितनी वहां पर उसको पैसा दोगे उसको वही पैसा लेना पड़ेगा। जैसे भारत जो था, भारत में भी क्या था, यही था, यहाँ से कच्चा माल जो है, वस्त्र उद्योग का जो कच्चा माल है, कपास जो है, वो बहुत बड़ी मात्रा में अंग्रेज भारत से लेके जाते थे और इंग्लैंड में निर्मित करके लाते थे। उसके बाद में माल को अगर खपाना है तो उसके लिए भी उपनिवेश की आवश्यकता भी बड़ी मात्रा में उत्पादन तो कर दिया, अब इसको बेचे कहाँ, इनकम प्राप्त करने के लिए कहाँ बेचे, तो क्या होगा, अपने औपनिवेशिक क्षेत्रों में बेचेंगे, बाहर के देशों में तो बेचेंगे ही बेचेंगे, अपने जो औपनिवेशिक क्षेत्र हैं, अपने जो औपनिवेशिक देश हैं वहां पर भी बेचेंगे, जिससे हमें इनकम प्राप्त हो जाए, ठीक है ना। तो इंग्लैंड एकमात्र ऐसा देश था यूरोपीय देशों में जिसके पास सर्वाधिक औपनिवेशिक साम्राज्य थे, इसलिए औद्योगिक क्रांति जो थी वह सबसे पहले कहाँ हुई, इंग्लैंड में हुई, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ तक। सेकंड पॉइंट, लोहे और कोयले की खानें पास पास होना। जैसा कि मैंने आपको बताया कि मशीनों का निर्माण किससे होता है, इस्पात से, पक्का जो लोहा होता है पक्के लोहे से होती है, ठीक है ना। तो लोहा और कोयला जब आपस में मिलता है, ठीक है ना, तो उससे पक्का ठोस जो लोहा है उसका निर्माण होता है। तो इंग्लैंड में क्या थी, मशीनों के निर्माण के लिए भी सारी जो परिस्थितियां थी, यानी जो लोहा और कोयला चाहिए वह इंग्लैंड में भरपूर मात्रा में था, तो इस वजह से वहां पर मशीनों का निर्माण होने लग गया, प्रारंभ हो गया। और मशीनों के निर्माण होने के कारण औद्योगिक क्रांति भी सबसे पहले कहाँ हुई, इंग्लैंड में हुई। ओके, यहाँ पर भी जो मैं पॉइंट बता रही हूँ आपको, पर्टिकुलर कोई एक पॉइंट उठा के उस पर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है ना, कि औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड में प्रारंभ हुई, कि इंग्लैंड का औपनिवेशिक साम्राज्य होने के कारण औद्योगिक क्रांति इंग्लैंड में प्रारंभ हुई, कैसे, स्पष्ट कीजिए, ठीक है ना। तो सारे पॉइंट आपको समझने अच्छे से हैं, ठीक है ना, लेकिन केवल दो नंबर में डायरेक्ट कारण पूछे कि भाई इंग्लैंड में प्रारंभ होने के कारण बताइए, तो आपको कोई भी चार पॉइंट याद करने, ठीक है। तो लोहे और कोयले से क्या हुआ कि मशीनों का निर्माण होना आसान हो गया। मशीनों के निर्माण से उत्पादन किया जाता था, तो मशीनों का निर्माण इंग्लैंड में होने के कारण औद्योगिक क्रांति भी सर्वप्रथम कौन से देश में हुई, इंग्लैंड में, ठीक है ना। मशीनों का निर्माण आसान हो गया। तीसरा, उपभोग के अनुरूप उत्पादन। उपभोग के अनुरूप उत्पादन, उपभोग का मतलब क्या होता है, किसी चीज का प्रयोग करना। उपभोग का मतलब क्या हुआ, किसी वस्तु का प्रयोग करना।
किसी वस्तु का प्रयोग करना, ओके। तो उपभोग के अनुरूप यानी जितना उपभोग चाहिए, जितना प्रयोग हो रहा है उसी के अनुरूप क्या हो रहा है, उत्पादन है, कोई चीज पैदा की जा रही है। कहने का मतलब ये है कि इंग्लैंड में वही चीजें उत्पादित की जाती थी जो मनुष्य के लिए मूलभूत आवश्यकता है, जिसमें प्रमुख रूप से भाई मनुष्य के लिए मेन जो उसकी मूलभूत आवश्यकता क्या है, रोटी, कपड़ा, मकान, तीन चीजें ही हैं। तो रोटी और कपड़ा अगर हम माने तो यहाँ पर इसके द्वारा सबसे ज्यादा वस्त्रों का निर्माण होता था और अन्न का निर्माण होता था। किसके द्वारा? इंग्लैंड के द्वारा। कारण क्या था? क्योंकि उसके जो औपनिवेशिक क्षेत्र थे वहां पर मांग किसकी थी, किसकी ज्यादा मांग थी? मूलभूत आवश्यकताओं की ही मांग थी। तो ऐसे में क्या है, जो बाहर के देश थे, जैसे भारत देश जो है या यूरोपीय देशों में जो फ्रांस जो है, फ्रांस जो है वो किन चीजों का ज्यादा निर्यात करता था? विलासी चीजों का, भोग विलास की जो ऐशो आराम की चीजें हैं, सौंदर्य प्रसाधन की जो चीजें हैं, उनका वह निर्यात करता था, ठीक है ना। और इंग्लैंड उन चीजों का निर्यात करता था, उन वस्तुओं का निर्यात करता था जो मनुष्य की दैनिक आवश्यकताओं को पूरा करने वाले हैं, ठीक है ना। तो दैनिक आवश्यकताओं को पूरे करने वाली चीजों को हम ज्यादा खरीदेंगे। मान लो आपके पास में आपको बहुत जोर से भूख लगी हुई है, ठीक है, और आपके पास में एक पचास का नोट है, ओके। अब आपको भूख लगी हुई है बहुत तेज और आप जा रहे हैं किसी शॉप पर खाने के लिए कुछ लेने के लिए, लेकिन उसके पास में ही एक कोई दूसरी शॉप दिखती है जिसमें जैसे मान लो कोई छोटा सा बच्चा ही है, ठीक है, तो वह खिलौने की दुकान में अगर वो खिलौना देखता है और भूख भी उसको बहुत तेज लगी है, नोट उसके पास केवल पचास का है, तो वह किसको प्राथमिकता देगा? खिलौने को प्राथमिकता देगा या खाने की चीज को प्राथमिकता देगा? खाने की चीज को ऑब्वियसली। तो जो मनुष्य की मूलभूत आवश्यकता है, ठीक है ना, जैसे जिसमें आपके पास में पैसे होते हैं तो उस समय आप प्राथमिकता में किन चीजों को रखते हैं कि भाई घर में एसी होना चाहिए, कूलर होना चाहिए, बाइक होनी चाहिए, फोर व्हीलर होना चाहिए, इसको महत्व देंगे या घर में खाने पीने की सारी चीजें होनी चाहिए, ठीक है ना। इसका लेटेस्ट उदाहरण आप मान सकते हो जो अभी कोविड नाइन्टीन के दौरान जो लॉकडाउन हुआ था, ध्यान है ना आपको, तो लॉकडाउन के दौरान जैसे था कि इतनी डेट से कि भाई इतनी तारीख से आपकी कोई जैसे डेट का ऐलान किया भाई यहाँ से इस दिन से आपके लॉकडाउन रहेगा, दुकानें वगैरह बंद रहेगी, आप घरों से बाहर नहीं निकल पाएंगे, ठीक है ना। ऐसे में जो दो या तीन दिन का जो टाइम पीरियड दिया गया था लोगों को, उस समय लोग क्या खरीदने गए थे? कार खरीदने गए थे, मोबाइल खरीदने गए थे, या बाइक खरीदने गए थे, या अपने नए कपड़े खरीदने गए थे? क्या खरीदने गए थे? सारी खाने पीने की चीजें कि जिस समय तक लॉकडाउन रहता है घर में खाने पीने की चीजें वो कम नहीं पड़नी चाहिए। यानी मनुष्य के लिए प्राथमिकता क्या हुई, उसकी मूलभूत आवश्यकता क्या हुई? खाने पीने की चीजें, जो उसकी मूलभूत आवश्यकता है उसको पूरा करने की चीजें वो यहाँ पर कौन पूरा कर रहा था? इंग्लैंड पूरा कर रहा था। फ्रांस भी वस्तुओं का निर्यात करता था, लेकिन वो सारी भोग विलास की वस्तुएं, ऐशो आराम की वस्तुएं, सौंदर्य प्रसाधन की वस्तुओं का निर्यात करता था। तो उसको तो जब मनुष्य के पास पैसे होंगे, एक्स्ट्रा पैसे जब होते हैं, तब मनुष्य उसको खरीदता है।
बाकी प्राथमिकता किसको देता है? जो उसकी मूलभूत आवश्यकता है। तो इंग्लैंड में वही चीजें निर्यात होती थी, से वही चीजें निर्यात होती थी जो कि मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताएं थी। इसलिए इंग्लैंड से सारी चीजें खरीदी जाती थी, उसका निर्यात होता तो उसकी मांग भी अधिक थी। मांग अधिक होगी तो क्या होगा? उत्पादन बढ़ाना पड़ेगा। उत्पादन बढ़ाने के लिए क्या है कि भाई एक दस लोग काम कर रहे हैं, उसमें दस दिन लग रहे हैं, तो हमें ऐसी मशीनें बनानी चाहिए तो एक या दो व्यक्ति लगकर दो दिन में वो सारा माल उत्पादित कर देवे। तो ये सारी चीजें होने के कारण औद्योगिक क्रांति जो है वो सबसे पहले कौन से देश में हुई? इंग्लैंड में हुई। ओके, नेक्स्ट पॉइंट अपन देखते हैं अर्धकुशल कारीगरों की उपलब्धता। अर्धकुशल का मतलब क्या है? जो न तो ज्यादा पढ़े लिखे हो और न बहुत ही अनपढ़ हो। अर्धकुशल का मतलब यहाँ पर इंग्लैंड से तात्पर्य था कि उपनिवेश बहुत ज्यादा होने के कारण यहाँ पर जो लोग थे काफी बेरोजगार थे। बेरोजगारी के कारण क्या था, उनको जो काम मिला था वो इतने अर्धकुशल का मतलब क्या है कि इतने समझदारी होनी चाहिए कि किसी मशीन को कैसे ऑपरेट करना है। तो ऐसे लोगों की उसके उपनिवेशों में भरमार थी। इंग्लैंड के पास जो जो उपनिवेश थे वहां पर, क्योंकि औपनिवेशिक देश में क्या है, सारा धन जो है वो उसका जो शासक देश होगा, जैसे भारत का सारा जो बस सारा जो पैसा है वह किसके पास जा रहा था? ब्रिटेन के पास जा रहा था। यानी लोगों की आर्थिक स्थिति कैसी थी? दयनीय थी, शोचनीय थी। तो ऐसे में वैसे अपनी मूलभूत आवश्यकता को पूरा करे सिर्फ इतना ही पैसा होता था उनके पास में। ऐसे में क्या होता था, अपने जीविकोपार्जन चलाने को उनको जैसा भी काम मिलता था उसको काम करने के लिए तैयार हो जाते थे। वही चीज ऐसी यहाँ पर थी कि इंग्लैंड के जो औपनिवेशिक थे वहां पर अर्धकुशल कारीगर जो थे वो बहुत अधिक मात्रा में थे। कि जैसे मान लो हमने कोई मशीन लगा भी ली, कोई बड़ा कारखाना भी खोल लिया, उस पर काम करने लोग तो चाहिए ना। अब अगर मान लो आप जहाँ रह रहे हो वहां पर वो लोग नहीं रह रहे हैं, तो क्या आप मजदूरों को बाहर से देशों से बुलवाओगे? इतना खर्चा करोगे कि आप उनको बाहर से देशों से बुलवाओगे, फिर उनको उतना पेमेंट दोगे, बाहर से आने को तैयार कौन होगा जब आप उसको पेमेंट अधिक दोगे? तो यहाँ पर वो प्रॉब्लम नहीं थी इंग्लैंड के साथ में कि इंग्लैंड के पास में बहुत सारे अर्धकुशल कारीगर थे जो बेरोजगार थे और किसी भी काम को करने के लिए तैयार थे किसी भी वेतन पर। इसलिए औद्योगिक क्रांति जो हुई वह सबसे पहले कहाँ पर हुई? इंग्लैंड में हुई। ओके, चार पॉइंट मैंने आपको क्लियर कर दिए हैं, चार ही पॉइंट लिखने हैं अगर पर्टिकुलर कारण पूछा जाता है तो, ठीक है ना। नेक्स्ट, फ्रांसीसी क्रांति और युद्ध। फ्रांसीसी क्रांति और युद्ध जो है वह भी औद्योगिक क्रांति में इंग्लैंड में प्रारंभ होने का एक कारण माना जाता है। इसके लिए इसके पीछे हम क्या कह सकते हैं कि फ्रांसीसी क्रांति और जो नेपोलियन के जो युद्ध हुए थे, युद्ध यहाँ पर किसके लिए आया है? नेपोलियन के साथ में जो युद्ध हुए थे, इन युद्धों में क्या हुआ, इंग्लैंड भी शामिल था। ऐसे में क्या हुआ, इंग्लैंड के जो औपनिवेशिक देश थे वहां के सारे सैनिकों को कहाँ भेज दिया गया, इन युद्धों और क्रांति में शामिल होने के लिए, ठीक है ना। इंग्लैंड के औपनिवेशिक देशों के सभी सैनिक शामिल। मतलब उसने अपने मित्र राष्ट्रों की सहायता के लिए अपने जो अधीन जो राष्ट्र थे उनके सैनिकों को यहाँ पर भेज दिया, ठीक है। अब जो युवा वर्ग है, सैनिक है जो चले गए हैं, अब वहां पर उनकी जो मूलभूत आवश्यकताएं हैं, जैसे वहां पर सैनिकों को पहनने के लिए जो कपड़े चाहिए, खाने के लिए जो अनाज चाहिए, उसका उत्पादन बढ़ाना पड़ा, क्योंकि सारे देशों के उसने सैनिक जो थे वो युद्धों में झोंक दिए, ठीक है। तो पहली चीज तो क्या हो गई, उनके सैनिकों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उसको उत्पादन बढ़ाना है। दूसरी चीज क्या है कि जो युवा वर्ग था, जो सैनिक वर्ग था, जो सैनिक पर्टिकुलर सैनिक नहीं था, सारे युवा वर्ग जो किसी काम में लगे तो उन सबको सेना में भर्ती कर दिया था। आपको ध्यान होगा ब्रिटेन ने ऐसा ही किया था। जैसे अपन प्रथम विश्व युद्ध की भी बात करते हैं तो उसमें भी जबरदस्ती भारतीय लोगों को, भारतीय सैनिकों को युद्ध में झोंक दिया गया था, डाल दिया गया था। तो यहाँ पर पीछे क्या हुआ, काम करने वाले जो युवा वर्ग उनकी कमी हो गई, या तो रह गए बच्चे, या रह गए बूढ़े, या रह गई स्त्रियां। अब ऐसे में जब लोगों की संख्या कम रह गई, उत्पादन बढ़ गया है, मांग बढ़ गई है वहां पर, तो उसके लिए क्या होगा, उत्पादन को बढ़ाना पड़ेगा कि वहां सैनिकों की आवश्यकता को पूरा करना है, और यहाँ पर उत्पादित करने वाले लोगों की कमी है। ऐसे में क्या होगा, मशीनों का निर्माण होगा। जब सारी परिस्थिति अपने अनुकूल है तो उन्होंने क्या किया, हमें यहाँ पर मशीनों के द्वारा उत्पादन में वृद्धि करनी चाहिए ताकि हमारे सैनिकों के पास में उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति भी हो जाए और हमारे यहाँ पर जो लोगों की कमी है उसको भी पूरा किया जा सके। समझ में आ गई, दोनों चीजें यहाँ पर क्लियर हो रही है कि क्रांति और युद्ध के दौरान क्या हुआ, इंग्लैंड के औपनिवेशिक साम्राज्य के जो भी युवा वर्ग था उनको सेना में भर्ती कर दिया गया था। ऐसे में वहां पर युद्ध में लड़ते वक्त सैनिकों को जो चीजें चाहिए, चाहे अस्त्र शस्त्र हो, चाहे खाने पीने की चीजें हो, चाहे पहनने के लिए कपड़े हो, उन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए वो सब किस पर डिपेंड थे, इंग्लैंड पर, ब्रिटेन पर निर्भर थे। अब ब्रिटेन ने क्या किया, उन लोगों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उत्पादन में वृद्धि की, क्योंकि यहाँ पर औपनिवेशिक देशों में युवा वर्ग की कमी हो गई, कार्यशील जो वर्ग था उसकी कमी हो गई। ऐसे में किसका आविष्कार हुआ, मशीनों का, औद्योगिक क्रांति का। ओके, नेक्स्ट है पूंजी की उपलब्धता। पैसा बड़ी किताब। पूंजी की उपलब्धता मतलब जब तक पैसा नहीं है तब तक कुछ नहीं हो सकता है, पैसा बोलता है, है ना। तो इंग्लैंड के पास में भरपूर मात्रा में पैसा था कि वह बड़ी-बड़ी मशीनों पर पूंजी लगा सके, उत्पादन पर पूंजी लगा सके, बड़े-बड़े क्षेत्रों पर व्यय कर सके। तो पैसा अधिक होने के कारण उसने उसको क्या किया, निवेश किया, लगाया, ठीक है ना। अब अगर अपन सोच ले कि भाई एक मैं बड़ा सा कारखाना खोलूं, एक बड़ी सी फैक्ट्री खोलूं, कब खोलोगे, जब आपके पास पैसा होगा, सोचने से तो नहीं होगा। तो वही चीजें जब पैसा होता है तो हम कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो वही चीज यहाँ पर थी कि इंग्लैंड जो बहुत बड़े क्षेत्र पर स्थित था, यूरोपीय देश का सबसे धनवान, धनी संपन्न था उस समय, क्योंकि औपनिवेशिक क्षेत्रों से उसको खूब सारा पैसा इकट्ठा मिलता था। तो ऐसे में पूंजी की उपलब्धता होने के कारण सर्वप्रथम औद्योगिक क्रांति कहाँ पर हुई? इंग्लैंड में हुई, क्योंकि उसी ने सबसे पहले अपनी पूंजी का निवेश किया, उद्योगों पे लगाया, मशीनों पे लगाया, जिससे उत्पादन बढ़ा और धीरे धीरे उसकी पूंजी में वृद्धि होने लग गई। नेक्स्ट है इंग्लैंड की अनुकूल भौगोलिक स्थिति। अनुकूल भौगोलिक स्थिति का मतलब है इसका जो भौगोलिक क्षेत्र है ये क्या है, तीन ओर से समुद्र से घिरा हुआ है। इंग्लैंड जो है वह क्या है, तीन ओर से समुद्र से घिरा हुआ है। ऐसे में क्या है, इसके द्वारा जो माल उत्पादित हो रहा है उसको समुद्री मार्ग के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर सुरक्षित पहुंचाया जा सकता था। पहला तो फायदा ये हो सकता है। दूसरा फायदा क्या था कि तीनों ओर से समुद्री सेना होने के कारण बाहर का कोई भी देश इस पर आक्रमण नहीं कर सकता है। ठीक है ना, स्थल मार्ग होता तो क्या होता है, आक्रमण की संभावना रहती है कि भाई ये अधिक वृद्धि कर रहा है, बढ़ रहा है, तो हमें इस पर अधिकार करना चाहिए, इस पर आक्रमण करना चाहिए। और जिस समय आक्रमण या युद्ध की स्थिति नहीं होती है तो उसमें क्या होता है, आप उस समय बहुत ज्यादा कुछ अच्छा सोच सकते हो, अपने कार्य के प्रति बहुत ही तरीके से उसमें लीन होकर अच्छा सा कार्य कर सकते हो। ठीक है ना, जिसमें आपका दिमाग खराब होता है, ठीक है ना, बहुत गुस्से में होते हो, क्या आप उस समय कोई कार्य सही कर पाते हो? नहीं कर पाते हो। जिसमें आप शांति से कोई काम कर रहे हो, कोई टेंशन नहीं आपके दिमाग में, वह कार्य क्या होगा, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से होगा। तो यहाँ पर इंग्लैंड की जो सरकार थी उसका पूरा फोकस जो था वह कहाँ पर था, उद्योगों पर फोकस था, उत्पादन पर फोकस था, क्योंकि वह किसी युद्ध के साथ बिजी नहीं थी, कोई युद्ध ही नहीं था उसकी तरफ, कोई लड़ने वाला देश भी नहीं था। तो ऐसे में क्या है, जो अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियां थी उसने भी किसको बढ़ावा दिया, औद्योगिक क्रांति को। ओके, लास्ट पॉइंट, वैज्ञानिक आविष्कारों का प्रोत्साहन। अब जब सरकार खुद शांत दिमाग वाली है, ठीक है ना, तो उसके द्वारा वैज्ञानिकों पर भी किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं होता था। उनके द्वारा अगर कोई नया आविष्कार किया जा रहा है तो सरकार उसको प्रोत्साहन दे रही है, उसको राशि उपलब्ध करवा रही है, उसके कार्य के लिए सहायता प्रदान कर रही है। तो ऐसे में क्या हुआ, जो माइंडेड खोपड़ी वाले थे, जो वैज्ञानिक थे, उन्होंने आवश्यकता के अनुसार नए नए आविष्कार करने प्रारंभ कर दिए। अब जब कोई नई चीज बनने लगी तो क्या हुआ, हर चीज के कोई चीज का आविष्कार होता है तो क्या होता है, हर चीज को कार्य करने की सुविधा बढ़ जाती है। ठीक है ना, जैसे कि आप अगर थोड़े से टाइम पहले चलो और बहुत पहले टाइम में चलो तो आपको अंतर पता चल जाएगा। ठीक है ना, कि पहले जो कार्य कपड़े धोने का एक सिंपल सा चीज ले लो कि पहले जो कार्य हाथों से कपड़े धोकर होता था, कपड़े धोने का जो तरीका था धीरे धीरे कैसे परिवर्तित हुआ, मशीनें आने लगी, ठीक है ना। पहले सेमी ऑटोमेटिक आने लगी, अब फुल्ली ऑटोमेटिक आने लगी, आप डालकर बिल्कुल फ्री हो, ठीक है ना, सूख कर बाहर आएंगे कपड़े बिल्कुल, ठीक है ना, सिर्फ आपको बाहर निकालना है, सिर्फ यही है। तो आने वाले टाइम में क्या है, हर चीज को सरल बनाने के लिए नए नए आविष्कार किए जा रहे हैं। तो उस समय भी वैज्ञानिकों के द्वारा क्या हुआ, आवश्यकता के अनुसार नए नए आविष्कार किए जा रहे हैं, क्योंकि उनको सरकार की तरफ से पूरा प्रोत्साहन मिल रहा था, ठीक है ना। तो ये सारे कारण थे जिसकी वजह से औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम कहाँ पर हुई, इंग्लैंड में प्रारंभ हुई, ठीक है। ये आपके एक नंबर या दो नंबर में मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नेक्स्ट अपन पढ़ते हैं औद्योगिक क्रांति के समय विभिन्न क्षेत्रों में हुए आविष्कार और सुधार। अब यहाँ पर एक चीज आपको नोट करनी है कि अलग-अलग क्षेत्र अपन यहाँ पर पढ़ेंगे, सारे क्षेत्र एक साथ कभी नहीं पूछे जाते। और अब तो पहले चार नंबर का लेसन था, अब ये दो नंबर का लेसन हो गया है, तो भी नहीं पूछे जाते, चार नंबर में भी नहीं पूछे जाते, तो दो नंबर में तो पूछने का सवाल ही पैदा नहीं होता है, ठीक है ना। तो औद्योगिक क्रांति से हर क्षेत्र में, यहाँ पर विभिन्न क्षेत्र पढ़ेंगे अपन, तो हर क्षेत्र का पर्टिकुलर आपसे अलग-अलग पूछा जाएगा कि कौन से क्षेत्र में किसका आविष्कार हुआ, क्या उसमें सुधार हुआ, ठीक है। सुधार में आपको एक ही चीज याद रखनी है सभी क्षेत्र में, चाहे वह कृषि का क्षेत्र हो, चाहे वह वस्त्र का क्षेत्र हो, चाहे वह परिवहन का क्षेत्र हो, चाहे लोह इस्पात का क्षेत्र हो, चाहे संचार का क्षेत्र हो, ठीक है ना। सभी क्षेत्र में परिवर्तन में आप क्या लिखोगे, संचार में सुधार में क्या लिखोगे, साधनों में क्षेत्रों में क्या सुधार लिखोगे कि जो कार्य पहले हाथों से होता था, परंपरागत औजारों से होता था, अब उसका स्थान किसने ले लिया, मशीनों से। जैसे पर्टिकुलर अगर अपन कृषि की बात करें तो कृषि का क्या लिखेंगे आप कि कृषि कार्य जो पहले छोटे खेतों पर होता था, परंपरागत औजारों से होता था, ठीक है ना, पशुओं के माध्यम से होता था, अब यहाँ पर क्या परिवर्तन हुआ, अब ये सबसे पहला औद्योगिक क्रांति से यही परिवर्तन हुआ कि अब बड़े क्षेत्रों पर खेती की जाने लगी। जो कार्य पहले हाथों और परंपरागत औजारों से किया जाता था, अब वह सारा कार्य मशीनों से होने लगा। तो सब में एक चीज कॉमन रहेगी कि जो कार्य पहले हाथों से होता था, परंपरागत औजारों से होता था, अब वह सारा कार्य किससे होने लगा, मशीनों से होने लगा, ठीक है ना। अब इसमें अपन पढ़ेंगे कि कौन कौन से आविष्कार हुए, कब कब हुए। मेन सारी चीजें जो है आपको आविष्कार पे डिपेंड करती है, आविष्कार मोस्ट इंपोर्टेंट आपको अच्छे से याद करना है, ठीक है ना। तो मेन में आपको आविष्कार कब हुए, किसके द्वारा हुए और कौन से आविष्कार हुए, ये मैं बताऊंगी और वो आपको मोस्ट अच्छे से याद करना है, ठीक है। सबसे पहले हम देखते हैं कृषि। कृषि के क्षेत्र में जो आविष्कार हुए उसमें सबसे पहला नाम याद रखना है आपको यॉर्कशायर, यॉर्कशायर का एक जमींदार था जेथ्रो टल। क्या नाम था उसका? जेथ्रो टल। जेथ्रो टल आविष्कारक का नाम है। इसके द्वारा किसका निर्माण हुआ, किसका आविष्कार हुआ, तो इसके द्वारा निर्माण हुआ सीड ड्रिल मशीन का। किसका हुआ?
सीड ड्रिल मशीन मतलब बीज बोने की मशीन, जो कार्य पहले हाथों से होता था, जानवर उसको खुदाई कर रहे हैं और पीछे आदमी जो है वह बोने का कार्य कर रहा है। अब यहाँ पर क्या हो गया, एक मशीन बन गई जो साथ साथ में खुदाई भी कर रही है और ऊपर से बीज डालने का भी कार्य कर रही है, ना। तो सीड ड्रिल मशीन क्या थी, बीज बोने की मशीन। अब एक नंबर में आपसे पर्टिकुलर ये भी पूछा जा सकता है कि सीड ड्रिल मशीन का आविष्कार किसने किया था, तो सीड ड्रिल मशीन का आविष्कार किया था यॉर्कशायर के जमींदार जेथ्रो टल ने, ठीक है। तो पहला आविष्कारक का नाम आपको याद रखना है जेथ्रो टल, ओके। दूसरा नाम आप याद रखेंगे टाउनशेड। दूसरा नाम क्या याद रखोगे, टाउनशेड। टाउनशेड ने क्या किया, टाउनशेड जो था, टाउनशेड ने फसल चक्र का सिद्धांत दिया। किसका सिद्धांत दिया, फसल चक्र का सिद्धांत। फसल चक्र के सिद्धांत का मतलब क्या होता है, फसलों को बदल बदल कर बोने की तरीका बताया इसने, सिद्धांत बताया कि फसलों को बदल बदल कर बोलना चाहिए, बोना चाहिए। इससे क्या हुआ, पहले क्या होता था, किसान एक किसी फसल को उत्पादन के बाद में एक या दो साल तक उस जमीन को परती छोड़ देते थे। परती का मतलब क्या होता है, खाली छोड़ देना कि वापस वो उत्पादित हो जाए, उपजाऊ बन जाए, उसके बाद में वापस हम उस खेत पर खेती करेंगे। लेकिन यहाँ पर टाउनशेड ने क्या फसल चक्र का सिद्धांत है कि आप अगर एक ही खेत पर फसलों को अदला बदली कर अगर बोएंगे तो भूमि की उर्वरता बनी रहेगी, वह समाप्त नहीं होगी और आप पूरे साल भर तक उस पर खेतीबाड़ी कर सकते हो। ये सिद्धांत किसने दिया था, टाउनशेड ने। तो ये भी एक नया परिवर्तन था। पहले तो लोग जैसे दो साल की खेती एक जमीन पर, फिर उसको खाली छोड़ना उनके लिए अनिवार्य हो जाता था क्योंकि उसकी भूमि की जो उर्वरता होती थी, उपजाऊ उत्पन्न जो होता था, वह समाप्त हो जाता था। लेकिन टाउनशेड के जो फसल चक्र का सिद्धांत उसने दिया, यानी फसलों को अदल बदल कर बोने का जो सिद्धांत दिया, उससे किसानों का वर्ष भर उत्पादन का कार्य करने को मिल गया, ठीक है। तीसरा जो आविष्कार आपको याद रखना है वो याद रखना है रॉबर्ट बेकवेल का। कौन था, रॉबर्ट बेकवेल। अब रॉकट सॉरी रॉबर्ट बेकवेल जो है, इसने किसका आविष्कार किया, इसने आविष्कार किया, कब किया पहले तो याद रखना है 1770 ईस्वी में, ठीक है। 1770 ईस्वी में रॉबर्ट बेकवेल ने किसका आविष्कार किया, इसने एक नया सिद्धांत दिया कृषि के साथ साथ पशुपालन का। कृषि के साथ पशुपालन का सिद्धांत है कि खेती बाड़ी के साथ साथ हमें पशु को पालना चाहिए, पशु का भी उपयोग करना चाहिए और पशु से प्राप्त होने वाली चीजों को बेचकर भी हम कृषि के साथ साथ अन्य व्यवसाय कर सकते हैं। तो इसमें जैसे कृषि कार्य में जो बची हुई जो घास फूस रह जाती है वो पशु खा सकते हैं, ठीक है ना। तो इस प्रकार कृषि के साथ साथ पशुपालन का जो सिद्धांत दिया था वह किसने दिया था, रॉबर्ट बेकवेल ने दिया था। और कब दिया था, 1770 ईस्वी में इसने ये सिद्धांत दिया था कि अब जो है वो पशुपालन जो है एक कृषि के साथ साथ पशुपालन भी क्या बन गया, एक अच्छा उपयोगी व्यवसाय बन गया, जिसमें कई प्रकार के जो पशु जैसे भेड़ है, गाय है, उनकी नस्लों में भी सुधार किया गया ताकि अधिक उत्तम मात्रा में उसे जो चीजें उत्पादित हो रही है उसको हम प्राप्त कर सके और उसका व्यापार कर सके, ठीक है। चौथा पॉइंट जो है रॉबर्ट बेकवेल के बाद में जो चौथा आविष्कार है वो आपको ध्यान रखना है विहटन का। किसका याद रखोगे? विहटन, अमेरिकी निवासी है विहटन। इसने आविष्कार कब किया? 1793 में। किसका आविष्कार किया? अनाज को भूसे से अलग करने वाली मशीन का निर्माण किया। अनाज को भूसे से अलग करने वाली मशीन का निर्माण किया इसने। इसमें क्या है, पहले जो कार्य किसान लोग जो है उनकी औरतें जो होती थी हाथों से करती थी, जैसे आपको ध्यान हो बड़ा सा छाजला वगैरह लेकर उसको अलग किया जाता है, तो अनाज को भूसे से अलग करने का कार्य अब किससे होने लग गया? मशीनों से होने लग गया। जो कार्य पहले हाथों से होता था किससे होने लग गया? मशीनों से होने लग गया। और इस मशीन का आविष्कार किसने किया? विहटन ने, अमेरिकी निवासी विहटन है। और कब इसका आविष्कार हुआ? 1793 में। ओके, पांचवा जो आपको कृषि क्षेत्र में आविष्कार याद करना है वह है एच मैककॉर्मिक। कौन था? H McCormick. H मेर एच मैककॉर्मिक, ठीक है ना, नाम आपको अच्छे से याद रखना है, एच मैककॉर्मिक। एच मैककॉर्मिक जो था, सॉरी मैक मैककॉर्मिक है ना, मैक कॉर्मिक, एच मैककॉर्मिक जो था इसने किसका आविष्कार किया? इसने आविष्कार किया फसल को काटने वाली मशीन का, हार्वेस्टिंग मशीन जो दिख रही है आपको, जैसे इधर फसल काटने की मशीन, फसल काटने की मशीन का इसने आविष्कार किया, ठीक है ना। पहले जो ट्रैक्टर के द्वारा परंपरागत औजारों से किया जाता था वह कार्य अब किससे होने लग गया? हार्वेस्टिंग मशीन के द्वारा होने लग गया, ठीक है। और इसका सन आप याद रखोगे 1834 में, ठीक है। तो कृषि क्षेत्र में दो लाइनें तो मैंने आपको बताया जो कॉमन रहेगी कि जो कार्य पहले परंपरागत तरीके से हाथों के द्वारा होता था वो सारा कार्य किससे होने लग गया? मशीनों के माध्यम से होने लग गया। अब इनके आविष्कार मैं वापस एक बार रिपीट कर दूं, कौन कौन से आविष्कार याद रखने हैं आपको। जेथ्रो टल ने बनाई शीट ड्रिल मशीन, टाउनशेंड ने दिया फसल चक्र का सिद्धांत, रॉबर्ट बेकवेल ने सत्रह सौ सत्तर ईस्वी में कृषि के साथ पशुपालन को व्यवसाय रूप बनाया, अमेरिकी निवासी विएटन ने 1793 में अनाज को भूसे से अलग करने वाली मशीन का निर्माण किया और एच मैककॉर्मिक ने क्या किया? एच मैककॉर्मिक ने फसल काटने की मशीन बना दी, ठीक है।
1834 में। ये मेन याद रखना है आपको, कृषि के क्षेत्र में औद्योगिक क्रांति से ये ये परिवर्तन हुए थे। टेंथ बोर्ड के स्टूडेंट इसको बहुत अच्छे से देखें, अपने फ्रेंड सर्किल में अपने परिचितों को इस वीडियो सेशन को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इस वीडियो सेशन का लाभ उठा सकें। इसके साथ ही हमारे चैनल से बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हमारे से चैनल्स पे जो भी नोटिफिकेशन आए वो आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Okay, thank you.
Subscribe करें हमारा apex classes edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex classes Edutech, subscribe now.